चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल देखिए, मैं जल्दी जल्दी इसको खत्म करके, क्योंकि टेस्ट भी स्टार्ट करना है, अभी मिल जाएगा, बहुत छोटा सा टेस्ट रखा है दस मिनट का आपके लिए। देखिए कहता है आप फाइनेंस कंपनी पढ़िए, make an offer deposit sum पैंतीस हजार। एक फाइनेंस कंपनी है, मान लेते हैं फाइनेंस कंपनी कोई भी एक्स वाई जेड, और यहां पे एक व्यक्ति है। फाइनेंस कंपनी क्या कहता है इस व्यक्ति से, भैया आप डिपॉजिट कर दे पैंतीस हजार रुपए और रिसीव करेंगे आप हर साल उनतालीस सौ साठ रुपए। कब तक? जब तक आपके पैसे जमा रहेंगे। जब तक आपके पैसे जमा रहेंगे तो कितना रिसीव करेंगे आप? थर्टी नाइन सिक्सटी, यानी आप आज एफडी कर दें और इतना ब्याज लेते रहें। कहने का मतलब यह है। परपेचुअली का मतलब होता है लगातार हर साल। शुड ऑफर एक्सेप्टेड, क्या हमें ऑफर को एक्सेप्ट करना चाहिए अगर रेट ऑफ रिटर्न हो बारह परसेंट। ऐसे क्वेश्चन में भी क्या आप बताइए ये उनतालीस सौ साठ रुपए कब तक मिलेगा? आप समझ में आएगा पिछला जिसका डाउट हो, कब तक मिलेगा उनतालीस सौ साठ रुपए? मैं फॉर एवर बोल दूं, फॉर एवर बोल सकता हूं, तो कहानी है उनतालीस सौ साठ रुपए से फॉर एवर तक मिलेगा। बड़ी सीधी सी बात है, ठीक है ना। इसलिए वहां पे फॉर एवर है कि जब तक पैसा छोड़ोगे तभी तक। अब ये कल के दिन अपना एफडी तोड़वा ले, नहीं है फॉर एवर। तो अब यहां पे हमें पता करना है कि भैया हमारा एक्चुअल पैसा कितना हो जाएगा बारह परसेंट के हिसाब से और कितना बन रहा है। कहता है बारह percent, what is the your answer अगर वो होता है हमारा ग्यारह परसेंट। तो सर आ जाइए यहां पे, फॉर एवर की बात कर रहा है हमारा, तो फॉर्मूला क्या होता है हमारा, अगर हमें अमाउंट निकालना हो, अमाउंट निकालना हो तो इनफ्लो डिवाइडेड बाय रेट। अगर ये मेरा पैंतीस हजार रुपए से ज्यादा बन रहा होगा तो तो ठीक है, लेकिन अगर पैंतीस हजार रुपए से कम बनेगा तो हम मना कर देंगे उसको, सीधी सी बात है। तो पहले केस के अकॉर्डिंग निकालें तो इनफ्लो जो है हमारा थर्टी नाइन सिक्स जीरो और रेट पहले बारह, जीरो पॉइंट वन टू, कितने बन रहे हैं? तैंतीस हजार। सर इस वाले केस में तो हम बोलेंगे हम नहीं जमा करेंगे आपके पास पैसा, क्योंकि हमारे पैसे की वैल्यू जो है ना डेप्रिशिएट डिस्काउंटिंग वगैरह करके सब बन रहा है तैंतीस हजार, पूरे तैंतीस, तैंतीस हजार, यानी दो हजार तो नुकसान ही है। अब उसने कहा कि सर अगर यही पैसा आपको मैं दे दूं ऑफर ग्यारह परसेंट पे हो तो आपका अमाउंट जो आएगा वो आएगा three nine six zero divided by point one one, तो सर छत्तीस हजार ये वाला एक्सेप्टेड हो जाएगा क्योंकि एक हजार रुपए हमारा ज्यादा मिल जाएगा, एक हजार रुपए इसके हिसाब से। अब जो हम ये कर रहे हैं ना इनफ्लो डिवाइडेड बाय रेट, तो हम क्या कर रहे हैं, जैसे सिंपल सी बात समझो, मैंने बोला दस रुपए मिल रहा है आपको दस परसेंट के हिसाब से, दस रुपए मिलता है आपको दस परसेंट के हिसाब से, तो बताओ कितना अमाउंट होगा, सौ रुपए होगा, सौ पे दस परसेंट निकाल रहे हो, यानी आपको आपकी वैल्यू पता चल रही है यहाँ पे कि मेरा वैल्यू सौ है। और मैंने बोला आप एक सौ दस रुपए दे दो और मैं दस दस रुपए ब्याज दूँगा दस परसेंट के हिसाब से, तो आप कैलकुलेट करोगे भैया मेरे से तो ले लिया इसने एक सौ दस रुपए, लेकिन टोटल पैसा तो मुझे रिटर्न कितना मिल रहा है, सिर्फ सौ ही मिल रहा है, समझ रहे हो ना। सेम ऐसे यहाँ पे पैंतीस हजार रुपए मैंने उससे ले लिए और हर साल मैं ये दे रहा हूँ उसको, ठीक है ना। तो इसके बाद हमने क्या डिसाइड किया कि भैया हमेशा हमें ये मिलेगा, तो डिवाइड करके हमारा टोटल वैल्यू जो वो मुझे रिटर्न करेगा ना, या टोटल वैल्यू बनेगा वो बनेगा इतना तैंतीस हजार, इसके हिसाब से बनेगा छत्तीस, तो कौन सा हमारा ज्यादा आ रहा है, यहाँ पे एक हजार रुपए मुझे एक्स्ट्रा मिलेगा और यहाँ पे मेरा दो हजार रुपए का लॉस होगा, तो ये पॉइंट एक्सेप्ट करेंगे। टेन ईयर के अंदर मैंने प्रॉपर लिखा हुआ है क्या लाइन लिखना है नहीं लिखना, मैं सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन फॉर्मेट फॉर्मूला कैसे लग रहा है ये बताऊँगा मैं।